दोस्तों वेलकम टू द चैनल. जैसे आपको पता है कि हम wave optics पे डिस्कशन कर रहे हैं और दोस्तों आपको पता है कि हम wave optics पे डिस्कशन करते हुए एक ऐसे मुकाम पर पहुंच गए थे कि हमारे बस microscope और telescope के numericals यहाँ पे क्या थे, बाकी थे। अब बेटा numericals के लिए आज हम microscope और telescope के numericals, बहुत कम numericals होते हैं जो हमारे स्टेट बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, स्टेट बोर्ड और सेंट्रल बोर्ड के लिए, तो आज हम उन्हें कंक्लूड करेंगे। और सबसे पहले मैं माफी मांगना चाहूंगा कि हम दो से दो तीन दिन वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि थोड़े से टेक्निकल रीजंस भी थे और खैर अब वो सॉल्व हो चुके हैं। अब आज से हम क्या करेंगे, डेली वीडियो अपडेट आता रहेगा। तो आज हम क्या कर रहे हैं, जहां से खत्म हुआ था आखिरी में हमने देखे थे Diffraction के numericals देखे थे, वहीं से शुरू करते हैं। Diffraction के numericals का मैंने आपको होमवर्क भी दिया था, आपसे, आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे होमवर्क सॉल्व करके भेजा था। जो मेरे स्कूल के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने तो भेजा ही था, जो बाहर के न्यूमेरिक बाहर के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भी numericals मुझे सॉल्व करके भेजे थे। That is very very satisfying. तो बहुत ही बड़ा आप सबको थैंक यू। और बेटा ऐसे ही पढ़ते रहिए, हम सब पढ़ाई से ही एक दूसरे से कनेक्टेड हो सकते हैं। तो बेटा अब हम क्या करेंगे, सब numericals को एक बार microscope और telescope के नजरिए से देखने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें फॉर्मूले लिखने हैं। अगर आपको microscope और telescope का लेक्चर याद नहीं आ रहा है तो बेटा सबसे पहले क्या कीजिएगा, इस वीडियो के बाद में एक बार डिस्क्रिप्शन में मैंने जो सब लिंक दी है जिसमें microscope और telescope का भी एक लिंक आप हमने शामिल कर लिया है, तो उसे भी आप क्या कीजिए, यूजफुल, वो बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा, उसे भी देख लीजिए। और बाद में numericals लगे तो आप सॉल्व कीजिए, क्योंकि ज्यादा numericals तो नहीं है, वीडियो भी ज्यादा लंबा नहीं है, तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा। सबसे पहले मैं तो टेक्स्ट बुक में के क्वेश्चंस तो लेने ही वाला हूं ताकि हमें बहुत आसानी से पढ़ाई हमारी हो सके। तो सबसे पहले microscope का हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला बेटा हमें तो पता था, microscope के लिए हमने Path डिफरेंस बनाया था। Path difference it can be indicated as two D sine theta. याद है आपको Path डिफरेंस क्या था हमारा, टू डी साइन थीटा। क्यों? तो हमने क्या किया था, sine theta, D sine theta हमारा एक का था, उसमें कितने एंगल आते थे, दो आते थे। तो हमने क्या किया था, अल्फ थीटा की जगह एंगल कौन सा लिख लिया था, अल्फा एंगल लिख लिया था। Alpha was considered, alpha was our the angle. याद है आपको, हमने ऐसी डायग्राम निकाली थी, ऊपर का एक अल्फा था, नीचे का एक अल्फा था। तो आपको अगर याद नहीं आ रहा होगा तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी एक बार देख लीजिएगा। फिर आए थे हम limit of resolution पे। अब limit of resolution किसका था, microscope का था, लेकिन वो दो ऑब्जेक्ट्स में डिवाइडेड था, यानी एक था ल्यूमिनस और एक था नॉन ल्यूमिनस।
एक था ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, दूसरा था नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। अगर ऐसा होता है तो हमारे पास जो limit of resolution था, अगर हमने डी को ले लिया, ये भी हमारा डी का था, तो limit of resolution में आता था lambda upon D two N sine alpha, और ये था हमारे लिए, ये जो टर्म थी ये दोनों तरफ कैसी थी, कॉमन थी, lambda by two N sine alpha. अब होता क्या था, अगर ल्यूमिनस है और नॉन ल्यूमिनस है, इसमें फर्क क्या आता था, तो फर्क ये था कि यहां पे हम कितना से मल्टीप्लाई करते थे, multiplied by 1.22। This was the main difference, that is for limit of resolution. यानी दो ऑब्जेक्ट्स हमें कैसे देखने हैं, सेपरेटली देखने हैं। तो ये थी हमारी limit of resolution for microscope, for luminous objects and for non luminous objects. Same numericals हमारे पास कैसे थे, telescope के थे। बेटा एक याद रखिएगा, न्यूमेरिकल microscope का बहुत ज्यादा नहीं रिपीट हुआ है, telescope का न्यूमेरिकल ज्यादा से ज्यादा रिपीट हुआ है, तो इसे आप बहुत ही ध्यान, ध्यान से शांति से देखेंगे। तो numericals के लिए हम फॉर्मूला क्या तैयार करेंगे, Path difference तो हमारे पास कितना आता था, path difference is equals to 1.22 of lambda, याद है आपको, हमने उसमें डिस्क्रिप्शन में इसे लिख दिया है। और थीटा, थीटा यानी क्या कह सकते हैं हम, थीटा इज angular separation. अब क्यों angular separation है, क्योंकि telescope कैसा है, telescope is use to observe things which are very very far from us. वो बहुत दूर के ऑब्जेक्ट्स हम देख रहे हैं, तो बहुत दूर के जब हम ऑब्जेक्ट्स देखते हैं तब हमें डिफ्रैक्शन, हमें क्या करना पड़ता है, दोनों में का जो डिस्टेंस है वो लीनियर नहीं रहता, वो क्या हो जाता है, एंगुलर हो जाता है बेटा। वो अगर एंगुलर हो जाएगा तो हम क्या निकालेंगे, थीटा कैलकुलेट करेंगे, and our theta will be easily calculated in terms of theta का एक ही फॉर्मूला हमारे पास था, 1.22 lambda upon capital D. Capital D हमारे पास याद है आपको, it was the aperture of telescope. ये क्या था बेटा, it is what, it was the aperture of telescope. अब यह फॉर्मूला हमें ज्यादा से ज्यादा क्या करना पड़ता है, यूज करना पड़ता है, डीएनए अपर्चर ऑफ telescope. इस पे से मुझे बहुत ज्यादा लोगों ने क्वेश्चन भी पूछा था, तो ये हमारे लिए इसकी वैल्यू मीटर्स सेंटीमीटर्स हमारे पास हो सकती है। एक न्यूमेरिकल जो मैं अब लेने वाला हूं उसमें एक इंच का न्यूमेरिकल दिया था। अब इंच तो हम यूज नहीं करते, लेकिन न्यूमेरिकल कैसा जाता है देखिए, ये हमारे क्या हो गए, फॉर्मूले हो गए। तो बेटा आगे बढ़ेंगे, न्यूमेरिकल पे जाएंगे तब आपको बहुत इजीली क्लियर हो जाएगा। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल तो है नहीं वैसे, बट telescope का एक न्यूमेरिकल आपको पढ़ाना है जो हमारे टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छे से उसको रेट किया जाता है कि वो न्यूमेरिकल एग्जाम में आ सकता है। तो उसको एक बार देख लेते हैं और न्यूमेरिकल क्या है एक बार पढ़ लेंगे हम। तो चलिए बच्चों न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले आप देखिए telescope का हमारा न्यूमेरिकल है और इस न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल में दिया क्या है, पहले हम गिवन लिखेंगे। A star is emitting light at the wavelength of 5000 angstroms. अब हमारे पास सबसे पहले क्या दिया गया है, लैम्डा दिया गया है, हमने लिख लिया उसे 5000 क्या कर लिया, एंगस्ट्रॉन्स कर लिया। अब एंगस्ट्रॉन्स तो हमें चलेगा नहीं, इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे हम, मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो हमने क्या लिख लिया, lambda is equals to 5000 into ten raise to power minus ten metre, यानी lambda is equals to 5 into ten raise to power minus seven, क्या आ गया हमारे पास, मीटर आ गया। ये पहला आ गया हमारा लैम्डा आ गया। आगे पढ़ा हमें निकालना क्या है, determine the limit of resolution of the telescope having an objective of diameter of 200 inch. अब पहली बार आपको 200 इंच दिखा होगा। अब इंच आपको पता है, इंच हम क्या करते हैं, हमारे स्केल पे हम आइदर सेंटीमीटर यूज करते हैं या मीटर यूज करते हैं, हम इंच के तरफ ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अब हमारे पास ऐसा न्यूमेरिकल जब आता है तब उसे पढ़ाना बहुत नेसेसरी हो जाता है कि उसका कन्वर्जन कैसे करें। अब सबसे पहले हमें निकालना क्या है वो समझ लीजिए। हमें निकालना है limit of resolution is equals to question mark, that is theta is equals to हम क्या कर लेंगे, क्वेश्चन मार्क कर लेंगे। आ गया हमारे पास limit of, limit of resolution is equals to question mark. अब हमें दिया क्या गया है, we have objective of the telescope that is 200 inch. Objective यानी डी दिया है बेटा हमारे पास 200 इंच। अब इंच को पहले हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा सेंटीमीटर में, ये ध्यान रखिए, और फिर कैसे कन्वर्ट करेंगे हम मीटर में। अब बहुत ही कम बार आप इंच को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने वाले हैं, तो हम सबसे पहले क्या करता हूं मैं आपको बता देता हूं कि हम क्या करेंगे, 200 मल्टीप्लाइड बाय इंच का अगर कन्वर्जन सेंटीमीटर में करना है तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम, हम मल्टीप्लाई करेंगे 2.54 सेंटीमीटर। कितने से मल्टीप्लाई करेंगे हम, 2.54। क्यों? क्योंकि आप अगर इस स्केल को उठाकर देख लेंगे तो हमारा this is our 1 inch यहां पे, और इंच का 2.54 सेंटीमीटर पे एक इंच क्या होता है, कंप्लीट होता है। आपके पास की भी स्केल आप उठाकर देख सकते हैं। तो ये मल्टीप्लीकेशन हम क्या कर लेंगे, 2.54 सेंटीमीटर से मल्टीप्लीकेशन हम कर लेंगे, और इसका आंसर हमारे पास कितना आएगा बेटा, दैट इज 508 यूनिट क्या आया, सेंटीमीटर आया। अब हमारे पास 508 सेंटीमीटर भी आया है, लेकिन हम सेंटीमीटर में कैलकुलेशन नहीं करते हैं, हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं, मीटर में। तो इसे हम क्या लिख लेंगे, 5.08 यूनिट क्या बन गया बेटा हमारा, मीटर। और ये आ गई हमारी डी की वैल्यू, दैट 5.08 क्या बन गया, मीटर बन गया। अब हमारा गिवन कंप्लीट है। अब अगर हमारा गिवन कंप्लीट है तो हमें फॉर्मूला लगाना होगा, और theta that is limit of resolution का हमारे पास फॉर्मूला कितना बन जाता है, 1.22 लैम्डा अपॉन कितना हो गया, कैपिटल डी हो गया। अब ये अगर हमारे पास फॉर्मूला बन गया है तो अपने पास सब है।
हमारे पास 1.22 हम सब्सटीट्यूशन भी कर सकते हैं, दैट इज यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं 1.22 मल्टीप्लाइड बाय 5 into ten raise to power minus seven upon कितना है, कैपिटल डी इज 5.08 और हमारा जो यूनिट आएगा उसका क्या होगा, हमारा रेडियन होगा। तो theta is equals to, we can easily calculate, हमारा पेन तो उड़ गया है, तो theta that we can easily calculate, it can be given as, इसे कैलकुलेट कीजिए आप, न्यूमरेटर को पहले सॉल्व कर लीजिएगा, न्यूमरेटर को हमने सॉल्व कर लिया तो क्या आ जाएगा, 6.1 अपॉन 5.08, मल्टीप्लिकेशन बराबर है ना, into ten raise to power कितना, minus seven radian as it is. Theta is equals to, मैंने कैलकुलेटर तो नहीं यूज करता हूँ तो आप इसे निकाल सकते हैं, निकालिए जल्दी, कमेंट सेक्शन में बताइए आंसर क्या आएगा बेटा हमारा, दैट इज 1.2 into ten raise to power minus seven, unit क्या हो गया हमारा, रेडियन हो गया। This is our limit of resolution. Limit of resolution किस, किसकी, limit of resolution of our telescope, ये हमारे पास आ गया। अगर हमें resolving power पूछा जाए, resolving power अगर हमें पूछी गई तो हम क्या लिखेंगे, resolving power limit of resolution का क्या होता है, रेसिप्रोकल होता है, समझ में आया। तो हम इसके क्या लिख सकते हैं, एग्जैक्टली उल्टा लिख सकते हैं। तो ये this is our best structure for limit of resolution. ये न्यूमेरिकल आपको ध्यान में रखना है, this is our important numerical, ये एग्जाम में भी आ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है बेटा। समझ में आ रहा है कि हमने क्या किया था, सबसे इसका मेन स्ट्रक्चर क्या था, इंच को हमने कहाँ से कन्वर्ट किया, सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट किया है। ये आखिर आखिर के numericals है, पहले numericals ही इसे, इसके ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है बेटा, हम आखिर स्ट्रक्चर पे है इस चैप्टर के। अब एक और न्यूमेरिकल पढ़ाऊँगा जो microscope के हैं, ओके। तो चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। न्यूमेरिकल मैं क्या करता हूँ, पोज देता हूँ एक बार, फिर microscope का न्यूमेरिकल हम क्या कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। तो आगे बढ़े, ओके बेटा। तो बेटा हम अगले न्यूमेरिकल पे बढ़ते हैं। क्या दिया है देखिए, an object is illuminated by light of wavelength 5000 angstroms. Lambda फिर से दिया गया है, lambda is equals to 5000 angstroms, यानी क्या लिख सकते हैं, 5 into ten raise to power minus seven, unit क्या बन गया, metre. And it is observed by microscope in air. Calculate resolving power. क्या पूछा गया है, एक बार इसे शांति से लिखेंगे। क्या पूछा गया है, resolving power पूछी गई है। resolving power हम इसे R P is equals to question mark भी लिख सकते हैं। Resolving power if semi vertical angle is 30 degree. Semi vertical angle बेटा यानी क्या हो गया, अल्फा दिया गया है हमें, 30 डिग्री दिया गया है। अब resolving power को सॉल्व करने से अच्छा है हम पहले क्या कर लेंगे, थोड़ा सा इस पे डिस्कस करेंगे। क्या है डिस्कशन में, सबसे मेन टॉपिक है कि हमारे पास microscope का फॉर्मूला कौन सा है। हमारे पास microscope का फॉर्मूला है सेपरेशन का, that is limit of resolution, और limit of resolution का फॉर्मूला है lambda upon Two n sine alpha. अब ये फॉर्मूला क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट इज इल्यूमिनेटेड दिया गया है, यानी ऑब्जेक्ट कौन सा है? नॉन ल्यूमिनस है। ऑब्जेक्ट कौन सा है हमारा? नॉन ल्यूमिनस है, यानी खुद ग्लो नहीं कर रहा है, इसलिए हमारा क्या फॉर्मूला आया? D is equals to lambda by two n sine alpha. अगर ल्यूमिनस होता था तो यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाय कितना लिख सकते थे हम? 1.22, लेकिन वो अब नहीं है। अब डी हमारे पास क्या हो गया? डी हमारे पास हो गई limit of resolution, limit of resolution. अब limit of resolution का रेसिप्रोकल यानी क्या लिख सकते हैं हम? Resolving power. तो resolving power का हमारे पास फॉर्मूला कितना आ गया? Resolving power is equals to one upon D, that is two n sine alpha upon क्या लिख सकते हैं? लैम्डा। तो आपकी resolving power सीधी सीधी बन रही है टू इंटू एन क्या हो गया? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? वन इंटू साइन अल्फा कितना है? Thirty upon five into ten raise to power minus seven. आ गया कि हम क्या कर रहे हैं, सॉल्व क्या कर रहे हैं? Resolving power हमारे पास डायरेक्टली आ जाएगी। और resolving power का यूनिट भी क्या बनेगा? अगर डी का यूनिट क्या है? मीटर है, उसका रेसिप्रोकल है, यानी क्या? पर मीटर, यानी क्या लिख सकते हैं? मीटर इनवर्स लिख सकते हैं। सॉल्व कर सकते थे आप? क्या है, क्या करना है? साइन थर्टी की वैल्यू लिखनी है बेटा, two upon five into ten raise to power minus seven. मैं आंसर भी लिख देता हूं, resolving power it will be two into ten raise to power six metre inverse. ये आपका आंसर आना चाहिए, ये आपका आंसर आ सकता है अगर आप इसे सॉल्व करेंगे। देखिए मैंने इसमें तीन चार numericals आपको क्या बना दिए हैं कि आप इजीली सॉल्व कर सके। पहले, सबसे पहले हम क्या देखेंगे, ऑब्जेक्ट हमारा ल्यूमिनस है कि नॉन ल्यूमिनस है। नॉन ल्यूमिनस है तो ये फॉर्मूला लगेगा। उसमें अगर limit of resolution ही पूछा होता था तो कोई गड़बड़ नहीं थी। हमें क्या पूछ लिया, resolving power पूछ लिया, जो इसका क्या होता है, रेसिप्रोकल होता है। आ गया समझ में? तो numericals को बस हमें एडजस्ट करना है, हमें अच्छे से देखना है कि हमारे पास न्यूमेरिकल क्या है। अगर कोई ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होता है, मैं आपको एक होमवर्क देता हूं कि आप यही सब गिवन, सब यही गिवन, बस ऑब्जेक्ट कौन सा है, ल्यूमिनस है, ऐसा कंसीडर कीजिए। और ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट के लिए आपने क्या निकालना है, आपने limit of resolution भी निकालनी है और resolving power भी निकालनी है। निकाल सकते हैं आप? Limit of resolution कैसे निकलेगी, लैम्डा के बजाय क्या आ जाएगा, 1.22 लैम्डा आ सकता है, 1.22 lambda upon two n sine alpha, ऐसा वो फॉर्मूला बन जाएगा। यानी यही फॉर्मूला, बस object is not illuminated, object is luminous, and emitting light of 5000 angstroms, ऐसा आपको कंसीडर करना है। आ गया समझ में? तो ये एक न्यूमेरिकल हो गया। एक न्यूमेरिकल बेटा एक और होमवर्क दे देता हूं ताकि आप इजीली उसको क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए, देखिए है तो वैसे होमवर्क, लेकिन हम डिस्कशन एक बार कर लेते हैं। Diameter of objective of telescope is 30 centimetre, capital D है हमारा 30 सेंटीमीटर, यानी 30 into ten raise to power minus two unit क्या बन गया, मीटर। क्या कैलकुलेट करना है, resolving power R P is equals to क्या बन गया, क्वेश्चन मार्क। और आरपी कैसे निकलेगा बेटा, RP is equals to one upon theta, याद रखिए हमेशा। और थीटा कितना होता है telescope का, 1.22 लैम्डा अपॉन क्या होगा, डी। अब लैम्डा भी हमारे पास दिया है 500 नैनोमीटर, यानी क्या लिख सकते हैं, 500 into ten raise to power minus nine metre. यहां पे सब्स्टिट्यूट होगा, यानी 1.22 into 500 into ten raise to power minus nine upon small D कितना है, 30 into ten raise to power minus two. Unit क्या बन जाएगा, मीटर बन, रेडियन बन जाएगा, sorry. Theta is the angular separation. Theta आ गया। थीटा हमारे पास क्या था, ये होगी हमारी कौन सी आ गई, limit of resolution. और हमें क्या निकालना है, resolving power. तो इसका क्या निकालेंगे हम, रेसिप्रोकल। आप डायरेक्टली इसका फॉर्मूला क्या निकाल सकते हैं, resolving power is equals to D upon 1.22 lambda. Unit क्या बन जाएगा, रेडियन इनवर्स। आसान हो गया न्यूमेरिकल थोड़ा सा। तो एक और दे देता हूं बेटा, एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। देखिए ये एक और न्यूमेरिकल बना दिया है। अब क्या न्यूमेरिकल दिया है, what is the minimum angular separation between two stars if telescope is used to observe them with an objective of aperture 20 centimetre. Capital D दिया है telescope का 20 सेंटीमीटर, इसको मीटर में करेंगे। मिनिमम angular separation क्या पूछा है, थीटा। थीटा यानी क्या होता है, limit of resolution. क्या फॉर्मूला बनेगा, 1.22 लैम्डा अपॉन कैपिटल डी। अब क्या बचा, लैम्डा। तो लैम्डा की भी वैल्यू कितनी दी है, 5900 angstroms. Lambda is equals to 5.9 into ten raise to power minus seven metre. Centimetre को कन्वर्ट करेंगे मीटर में, वो मैं आप पे छोड़ूंगा। कर सकते हैं बेटा, आसानी से हो जाएगा। न्यूमेरिकल ज्यादा कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं, numericals वैसे डिफिकल्ट होते ही नहीं है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, हम एक दो चैप्टर स्टार्ट कर, स्टार्ट कर देंगे। एक तो हम फ्लूइड्स भी पढ़ेंगे और सेकंड पेपर का सर्किट्स भी पढ़ेंगे। तो वो तो मैं आपको बताऊंगा। पहले पढ़ते रहिए, न्यूमेरिकल सॉल्व कीजिए और मुझे numericals भेजिए बना के, ताकि हम डिस्कशन कर सकते हैं। आ गया समझ में बेटा? तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए और बताते रहिए, हम तो पढ़ाते ही रहेंगे। Thank you.